हेलो एवरीवन, आज मैं लेके आया हूँ आपके लिए square root निकालने की ऐसी ट्रिक जिसे देखकर आप पागल हो जाएंगे।
मस्त जोक मारा रे, या हंस रे हलकट हंस।
ऐसी ट्रिक आपने पहले नहीं देखी होगी, बहुत इजी ट्रिक है और जल्द से जल्द square root निकालने की ट्रिक है। तो ठीक है, शुरू करते हैं अपना वीडियो। बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने YouTube channel success tricks में। तो आज कुछ नया सीखते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के वीडियो और सबसे पहले देखते हैं कि हमको square root निकालने के लिए क्या चीज आनी चाहिए। देखिए, हमको square root निकालने के लिए एक से लेके दस तक के स्क्वायर याद होने चाहिए, जो कि काफी इजी होते हैं और I hope आप सबको याद भी होंगे। वन का स्क्वायर से लेके टेन के स्क्वायर तक आपको याद होने चाहिए। अब हम चलते हैं सीधे अपने एग्जाम्पल पे, यानी क्वेश्चन पर, और हम सॉल्व करके देखते हैं कि इसको कैसे सॉल्व किया जा सकता है। ठीक है, तो सबसे पहला जो क्वेश्चन है उसमें हमको क्या करना है, फर्स्ट स्टेप हमको जो करनी है वो हमको बनाना है पीछे से एक पेयर बनाना है। पेयर बनता है दो का, तो ये पीछे से हमने एक का पेयर बना लिया और बाकी जो बचा, मतलब इन दो के अलावा जो भी बचा उसका एक अलग पेयर बना लिया। ठीक है, तो सेवन जो बचा उसका एक हमने अलग पेयर बना लिया। अब आपको क्या देखना है, सबसे पहले लेना है पीछे वाला पेयर, हम निकालेंगे इसका आंसर। तो इसका आंसर निकालने के लिए हमको क्या करना है, सबसे पहले देखना है पीछे क्या है, पीछे है फोर। अब देखिए फोर किसके स्क्वायर में आ रहा है आपको ये देखना पड़ेगा। अब ये जो है हमेशा दो के स्क्वायर में आएगा, यानी फोर जो है हमेशा दो के स्क्वायर में आएगा। जैसे फोर आ रहा है टू के स्क्वायर में, सेम एज फोर आ रहा है एट के स्क्वायर में। तो ये जो है हमेशा ऐसे ही रहेगा, ये टू एंड ये एट में आ रहा है, जैसे ये नाइन इन दोनों में आ रहा है, फोर इन दोनों में आ रहा है, एंड लास्ट में वन जो है वो इन दोनों में आ रहा है। ठीक है, तो हमको क्या देखना है, फोर किस किस में आ रहा है, फोर आ रहा है टू में और एट में। तो इसका जो लास्ट डिजिट होगी वो या तो होगी फोर होगी, इसकी जो है लास्ट डिजिट या तो होगी फोर किस किस में आ रहा है, टू में आ रहा है तो या तो टू होगी, या फिर एट में आ रहा है एक तो एट होगी। तो ये तो हुआ हमारा पहला स्टेप, हमको मिल गया। मतलब ये दो डिजिट का जो आएगा उसमें से पीछे वाली डिजिट या तो एट होगी या टू होगी। अब हम पता लगाते हैं फर्स्ट डिजिट का। तो ये जो सेवन है, हमको इस सेवन को देखना है, सेवन कहां लाया करता है। सेवन आता है यहां पर, फोर और नाइन के बीच में आता है सेवन। तो हम क्या करेंगे, सेवन यहां आ रहा है तो हमने रख दिया सेवन से छोटा वाला यानी फोर। फोर किस में आ रहा है, टू में। तो हमको फर्स्ट डिजिट, फर्स्ट डिजिट मिल गई टू।
तो ये तो हुआ अपना सेकंड स्टेप। अब हमको देखना है कि हम यहाँ पे 22 का स्क्वायर है या 28 का स्क्वायर है। ये देखने के लिए हम क्या करेंगे, ये जो 2 निकाला है इसको एक आगे वाले नंबर से मल्टीप्लाई कर देंगे। यानी हमने क्या करा, इसको कर लिया, ये जो 2 था इस 2 को करा 2 इंटू थ्री, टू के बाद आता है 3, 2 थ्री जा कितना होता है 6। अब देखिए 6 आ रहा है, इस आंसर से अगर ये वाला आंसर बड़ा है तो हम ले लेंगे बड़ा वाला, या इक्वल भी है, अगर ये 6 है और यहां पर भी 6 होता तो हम बड़ा वाला ले लेते। 6 से बड़ा है 7, 7 6 से बड़ा है तो हम यहां पर ले लेंगे बड़ा वाला, यानी ये है 28 का स्क्वायर, सॉरी square root. तो ये हुई बात इसकी। और अगर यहां पर 7 की जगह 5 होता यानी 6 से छोटा होता तो हम ले लेते यहां पर 2। तो ये होता है इसका मेथड।
खत्म, bye bye, tata, good bye, गया।
तो अब हम बात करते हैं कुछ और क्वेश्चंस की जिससे आपका सारा डाउट क्लियर हो जाएगा। ठीक है, तो हमने पहला एग्जाम्पल समझ लिया। अब हम करते हैं इसके कुछ और क्वेश्चंस की बात जिससे आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। ठीक है, तो अपन सेकंड ना लेके पहले थर्ड क्वेश्चन लेते हैं अपना, ताकि आपका एक बार कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए और थोड़ी बड़ी वैल्यू भी हो जाएगी। तो सबसे पहले जो हमको करना है वो बनाना है पीछे से दो का पेयर। अब पेयर बनाने के बाद हमको क्या करना है, हमको देखना है लास्ट जो डिजिट है वो है 9। 9 किस किस में आती है, 9 आती है एक तो 3 में और एक आती है अपने 7 में। तो या तो इसका पीछे से होगा या तो लास्ट डिजिट जो है इसकी वो होगी 3 या होगी 9। तो अब इसका क्योंकि हमको आंसर निकालना है तो अब जो हम देखते हैं वो देखते हैं पेयर के अलावा आगे जिसका पेयर बचा वो 10 का इसमें लाया करता है, 10 आता है इधर, यहां पर 10 आता है तो हम क्या ले लेंगे, 10 में छोटा वाला लेते हैं 9, 9 यानी ये आ रहा है 3, तो हमको फर्स्ट डिजिट तो मिल गया 3। अब हमको बताना है इसके बाद पीछे हम 33 का स्क्वायर है या 39 का स्क्वायर है। तो हमने जो निकाला है 3 उसको एक आगे वाले से मल्टीप्लाई कर लेंगे, यानी 3 4 जा होता है 12, तो 3 4 जा 12। अब 10 क्योंकि 12 से छोटा है 10, यहां पर हमारा आंसर आया 12। अब इससे छोटा है 10 तो हम क्या ले लेंगे, छोटा वाला ले लेंगे और हमारा आंसर होगा 33। तो ये होती है इसकी ट्रिक। अब हम ऐसे कैसे ही एक इजी वाला सॉल्व कर लेते हैं। ये दो का पेयर बनाया, अब पीछे क्योंकि 6 है तो हमारे पास दो ऑप्शन बचते हैं। देखिए 6 कहां का आ रहा है, एक इसमें आ रहा है, एक इसमें आ रहा है, तो हमारे पास या तो 4 होगा या 6 होगा। अब उसके बाद बात करी जाए आगे जो बचा, आगे बचा 2, 2 आता है इधर तो हम ले लेंगे छोटा वाला, यानी फर्स्ट डिजिट होगी हमारी 1, 1 हो गई। तो अब हमको छोटा वाला लेना है बड़ा वाला लेना है, उसके लिए हम करेंगे वन इंटू इसके आगे वाला टू इक्वल्स टू टू। अभी टू इससे कंपेयर करेंगे तो देखिए इक्वल आ रहा है, इक्वल या बड़ा आए तो हम ले लेते हैं बड़ा वाला और छोटा आए तो हम ले लेते हैं छोटा वाला। तो क्योंकि ये इक्वल आ रहा है तो हम ले लेंगे बड़ा वाला, यानी क्या ले लेंगे, हम ले लेंगे सिक्स। ये है सिक्सटीन का square root. अब सेम एज बात करते हैं अपने फाइव डिजिट वाले square root क्वेश्चन की। मेथड सेम ही है, थोड़ा सा चेंज हो जाएगा, बाकी कोई डरने वाली दिक्कत नहीं है, अपने प्रॉपर स्टेप्स लगाते जाएं। सबसे पहले बनाएंगे पीछे से दो का एक स्टेप, सॉरी पेयर। तो जब पेयर बना तो इससे हमको मिले दो चीज, लास्ट में क्या क्या आ सकता है हमको ये मिलेगा। अब देखिए सिक्स किस किस में आता है, सिक्स फोर में आ रहा है और सिक्स सिक्स में आ रहा है, तो पीछे का जो बचा वो बचेगा फोर आएगा या फिर सिक्स आएगा। अब हमको देखना है आगे इसके अलावा जो पेयर बचा यानी वन वन टू, ये किसका होगा। अब देखिए आपने टेन तक ही लिख रखा है वन वन टू, इसके बाद यहां पर आ रहा है तो हम देखेंगे इलेवन का स्क्वायर होता है वन टू वन, तो वन वन टू यानी एक सौ बारह इधर ही आएगा, तो हम क्या ले लेंगे टेन। तो हमको शुरू की जो डिजिट्स मिली वो है टेन। अब देखना है हमको फोर ले या सिक्स ले, छोटा वाला ले या बड़ा वाला ले, उसके लिए क्या करते हैं हम टेन इंटू इलेवन कर देंगे, तो ten into eleven equals to one one zero. अब देखिए वन वन जीरो से ये बड़ा है या छोटा है एक सौ बारह, हमको वन वन जीरो से वन वन टू कंपेयर करना है, तो क्योंकि ये वाला बड़ा है तो हम ले लेंगे बड़ी वाली डिजिट, तो यानी सिक्स, तो यहां पर हम ले लेंगे सिक्स और ये हो जाएगा वन जीरो सिक्स हमारा आंसर। तो ये था आज का वीडियो, I hope आपको पसंद आया होगा। काफी इजी ट्रिक होती है और मैंने कम से कम टाइम लेके आपको ज्यादा से ज्यादा समझाने की पूरी कोशिश करी है और आपको समझ भी आया होगा, ऐसी मैं उम्मीद रखता हूँ। ठीक है, तो आज की वीडियो में बस यही था। वीडियो पसंद आया है तो उसको like जरूर करें। आप like करने में बड़ी कंजूसी करते हैं तो like जरूर करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और अगर इस चैनल पे नए हैं तो इसको Subscribe करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि आपको मेरी सारे नोटिफिकेशन मिलते रहें, मेरी जो भी वीडियो अपलोड होगी उसके नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे। तो thank you for watching this video, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में।
अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इसको Subscribe करना बिल्कुल ना भूलें और साथ ही बेल आइकन भी दबा दें ताकि आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिलते रहें। और आप इसको हैश टैग success tricks ninety six नाम से भी सर्च कर सकते हैं।